हेलो स्टुदेंट्स, आ हम आदर शिर्वारी and welcome back to Magnet Brains जहाँ पर आपको मिलता है 100% free and quality education यहाँ पर कभी भी आपको एक एदो वीडियोस देखने के बाद कोई फीपी करनी की ज़रूरत नहीं हो नहीं है, चाहे वो केजी से लेके class 12 तक हो चाहे वो हिंडी मीडियम हो या इंग्लिश मीडियम हो NTSC हो या ओलंपियाड हो, कहीं पर भी आपसे कोई fee नहीं ली जाती यहाँ पर कुछ matter करता है तो वो सिर्फ और सिर्फ आपका education तो आप जानते हम क्या कर रहे हैं तो हमने आपर NCRT and RD शर्मा के एक बहुती परफेक्ट से कॉम्बो को स्टार्ट किया हुआ है आपके लिए जो आपके एक्जाम के लिए बहुत important है और जैसे हैं आपर हमारी सिर्फ चल रही है हमारी यानिकी शिवानी मैम और मेरी क्योंकि शिवानी मैम जो है वो NCRT आपको पढ़ा रही है उसके सारे कॉंसेप्स बता रही है और फिर आपको यहाँ पर आकर वीडियोस देखने मेरे जहाँ पर मैं RD के सारे कॉंसेप्स और कोशन्स कर रहा हूँ और आप जानते हैं कितना वास्ट है ठीक है वैसे ही सारे ही फैकल्टीस की भी सीरीज चल रही है तो उन सब को अगर आपने देखा और वैसे ही फॉलू किया जैसा सब गाइड कर रहे हैं तो हम जरूर होंगे काम्याब अपने एक्जाम्स में तो हम कहां तक पहुंच चुके तो हमने दा प्लें चैप्टर स्टार्ट कर लिए अब दा प्लें जो चैप्टर है न यार वो बहुत इंपोर्टन्ट है और वो बहुत बड़ा है और आप यहां पर देखो कि इतने सारे टाइप्स जब हम करेंगे हर टाइप का कोशन कहीं ना कहीं आया हुआ है एक्जाम्स में तो सारे टाइप करना बहुत ज़रूरी है और सारे टाइप्स एक दूसरे से बहुत ज़रा डिक्रेंट नहीं है अगर बेसिक कॉंसेप्स आपने पकड़ कर चल लिए तो फिर वो सारे टाइप्स की कोशन एंगल बिट्विन टू प्लेंज के ठीक है फॉर्मूला हम समझ लें कि दो प्लेंज के बीच का एंगल क्या होता है क्योंकि यह जो एंगल बिट्विन टू प्लेंज का कॉंसेप्स है अगर इससे डारेक्ट कोशन नहीं भी आ रहा हो आपके एक्जाम में तो यह कहीं न कहीं किसी कोशन में किसी एक कोशन के बीच का पार्ट बन कर आ जाता है इसलिए इसके फॉर्मूला तो आपको पता होना ज़रूरी है ठीक है तो आप जानते हो अगर आप किसी वेक्टर को अगर आपके पास एक नॉर्मल है वेक्टर पर या तो यह फॉर्म हो या तो फिर आप ऐसे लिखते हो अगर दो प्लेंट से उनके बीच का एंगल निकालना है आपको छीक है मालो यह एक प्लेंट है ये दूसरा प्लेन है इनके बीच का एंगल निकालना है तो आप क्या कर सकते हो इनके पर्पेंडिकुलर के बीच का एंगल निकाल सकते हो और जो एंगल इन दोनों के पर्पेंडिकुलर के बीच बनेगा वही angle इन दोनों के plane के बीच भी बन रहा होगा तो इसमें जादा आपनको बहुत जादा कुछ समझने सोचने की जरूरत नहीं है बस यह समझना है कि अगर आपको दो planes की equation दी हुई है तो उनके perpendicular के बीच का अगर आप angle निकाल लेते हो आपके बास उन दोनों plane के बीच का angle भी आ जाएगा ठीक है तो यहाँ आप क्या बोलते हो angle between two planes कैसे निकाल दे हो angle theta between the planes r.n1 equals to d1 and r.n2 equals to d2 is given by cos theta equals to n1.n2 upon mod of n1 and mod of n2 जहाँ पर n1 और n2 जो हैं वो दोनों इस plane से कैसे हैं perpendicular है clear है तो यह formula देख लो लिख लो अच्छे समझते वी चलो अब इसका cartesian form की अगर मैं बात करूँगा तो यहाँ पर बोलते हैं the angle theta between the planes यह theta है the angle theta between the planes a1 x plus b1 y plus c1 z plus d1 equal to 0 and a2 x plus b2 y plus c2 z plus d2 equal to 0 is given by cos theta equals to अब यहाँ पर आपको पता है दो अगर आपके पास vectors हैं एक vector है आपके पास n1 equals to a1 i cap plus b1 j cap plus c1 k cap और n2 है आपके पास a2 i cap plus b2 j cap plus c2 k cap तो आप बोल सकते हो इन दोनों की बीच का angle किता होगा तो इन दोनों की बीच का angle होगा cos theta equals to a1 a2 b1 b2 c1 c2 upon root of a1 square plus b1 square plus c1 square root of a2 square plus b2 square plus c2 square यह आपको पता है पहले सी निकाला हुआ है हमने वेक्टर इतने time से पढ़ते हुआ आ रहे हैं तो भई दो वेक्टर की बीच का angle उनके direction ratio जो direction cos के form में क्या होता है तो यह होता है निकाला हुआ है हमने ठीक है अब दूसरी बात यह होती है कि यहाँ पर यह कैसे पद़च चलेगा कि n1 और n2 क्या है तो यह भी मैंने आपको बताया हुआ कि अगर Cartesian form में आपको दिया हुआ है a1 x plus b1 y plus c1 z plus d1 equals to 0 तो यहाँ पर जो x y और z के coefficients होते हैं वही आपके n1 vector को form कर रहे होते हैं मतलब यह उसके direction ratios होंगे किसके n1 vector के similarly वहाँ पर n2 vector के direction ratios होंगे x y और z के coefficients क्यों होता है ऐसा क्योंकि यह कहां से आया होता है तो यह आया होता है r dot n vector से equals to d बोल दो आप minus d plus d जो भी बोलना है अपर plus minus का sign तो depend करेगा d q उपर ठीक है एविए a1 x b1 by c1 z कैसे आता है तो यहाँ पर आप बोलोगे r रहा होगा r तो हमेशे ही x i plus y j plus z k होता है और n क्या होता है तो n होता है ai या a1 i plus a2 j sorry b1 j plus c1 k इन दोनों को जब multiply करोगे तभी तो आएगा a1 x plus b1 y plus c1 z तो यहाँ पर x y और z तो r से आ रहा है और a1 b1 c1 जो है वो n से आ रहा है इसलिए मैंने बोला कि कभी भी आपको partition form में दिया हुआ है कुछ आपको क्या निकालना है आपको यह निकालना है कि भाई इसमें कौन सा vector n cap है n vector है तो आप बोलोगे a1 b1 और c1 से बनने वाला vector आप वहाँ पर आपके पास जब तो मतलब अगर आपको totally देखा जाये तो मैं यह बताना चाह रहा हूँ कि angle between two vectors अगर निकालने को आता है किसी question के बीच में अगर इसकी जरूरत पढ़ जाती है तो आप क्या बोल सकते हो कि भाई cos theta क्या होता है तो अगर vector form में दिया हुआ है तो n1.n2 upon mod of n1 and mod of n2 का multiplication जहां पर n1 और n2 जो हैं वो दोनों जिन planes के बीच में हमको angle निकालना है उन दोनों planes से perpendicular है n1 और n2 ठीक है अगर partition form दिया हुआ है तब भी आपको same बात करनी है क्योंकि हाँ पर a1, b1, c1 से मिलकर बनने वाला vector क्या होगा तो वो n1 होगा और a2, b2, c2 से मिलने वाला vector n2 होगा ठीक है तो आप n1.n2 करोगे तो आपको यहीं मिलेगा a1, a2, b1, b2, c1, c2 mod of n1 यह रहा mod of n2 यह रहा तो है exact same चीज चो है आप partition में बोलो या vector में बोलो बस यहाँ पर i, j, k नहीं दिखता आपको तो आप तो जानते ही हो angle निकालना तो finally i, j, k तो हट नहीं है ठीक है तो यह angle between two vectors आप इस तरीके समझ सकते हो अब यहाँ पर बात आती है on finding a plane passing through a given point and perpendicular to two given planes तो अब आपको निकालना है भाई एक ऐसी plane की equation दो given plane से कैसा है perpendicular है तो आप बोलते हो अगर इसकी equation है r.n1 cap equals to d ठीक है या फिर दूसरे plane की equation है r.n2 cap equals to d या एक plane की equation है भाई जो, मतलब जिनसे perpendicular है ना, जिनसे perpendicular है उनकी बात कर रहा हूँ तो r.n1 equals to a.n1 a1.n1 और r2 की है r.n2 equals to a1.n2 तो अगर आपको यह पता है कि n1 और n2 जो है वो दो जो given planes है उनसे perpendicular है और आपको ऐसे plane की equation निकालनी है जो कि उन दोनों से कैसा होगा perpendicular होगा ठीक है उन दोनों से perpendicular होगा ठीक है n1 जो है वो r से perpendicular है n2 जो है वो दूसरे वाले plane से perpendicular है r मतलब यहाँ पर पहले plane की बात कर रहा हूँ है ठीक है n1 जो है पहले plane से perpendicular है n2 जो है वो दूसरे plane से perpendicular है तो आप बोल रहा हो n1 इस perpendicular to the first plane and n2 is perpendicular to the second plane अब हमको ऐसे plane की equation जो इन दोनों से परपेंडिकुलर हो तो इन दोनों से जो परपेंडिकुलर होगा वो एक्च्वल में n1 क्रोस n2 होगा ठीक है तो आप बोलोगे then n1 क्रोस n2 will be perpendicular to the required plane जिस plane की equation आपको चाहिए है उससे क्या perpendicular होगा तो n1 क्रोस n2 जो होगा वो उसके जो required plane है उसके perpendicular के समान एक्ट करेगा तो यहाँ पर आप बोलोगे n1 क्रोस n2 क्या हो जाएगा required plane के लिए n हो जाएगा तो आप बोलोगे therefore n1 क्रोस n2 equals to n for the required plane और मैं बोलता हूँ अगर वो pass कर रहा है point a से ठीक है and it passes through and if it passes through a then आप बोलोगे कि a से वो pass हो रहा है और वो perpendicular है n1 क्रोस n2 से तो आप क्या बोलोगे तो आप बोलोगे भई उसकी equation हो जाएगी r dot n1 क्रोस n2 equals to a dot n1 क्रोस n2 because उसके लिए जो normal vector होगा वो कौन सा होगा n1 क्रोस n2 होगा तो कुछ करना नहीं है कुछ समाजना नहीं खोचना नहीं बहुत ही आसान सी चीज़ है जब आपको दो plane की equation दी हो और एक point दिया हो और बोला गया हो कि भई एक plane की equation निकालो जो जिसमें यह वाला given point आ रहा है और वो given जो दो planes हैं इसका perpendicular पता होगा आपको क्योंकि equation given है उसकी तो आप बोलोगे उन दोनों का cross product निकालो जो दोनों का perpendicular है n1 cross n2 निकालो और जो given point है उसका position vector निकालो जो cross product आएगा वो required plane के लिए perpendicular का काम करेगा तो equation में आपको put करना है r.n1 cross n2 equals to a.n1 cross n2 यह equation जो होगी वो required plane के लिए इस वाली equation का काम करेगी तो जो n1 cross n2 है required plane के लिए n है normal है और a जो है यहाँ पर वो उससे जो plane है वो pass कर रहा है बात समझ में आ रही है नहीं भी आ रही है अगर तो आगे अपन question करेंगे और अच्छे साज़ेगी वैसे मुझे नहीं लगता कि इसमें कुछ नहीं समझ में आने जैसे चीज है आ रही होगी आपको समझ में अब आगे question करते हैं हम इसका और देखते हैं कि क्या करना है actual में इसमें तो यहाँ पर question दिया हुआ है तो यह भी आया हुआ question है देख लो यहाँ पर हम जो भी questions discuss कर रहे हैं वो बहुत important है अब बहुत landy chapter है यह बात मैं मानता हूँ तो इसमें थोड़ा सा time तो लग रहा है अपने को solve करने में लेकिन यार आप क्या करें हम skip नहीं कर सकते हैं क्यों नहीं कर सकते हैं क्योंकि हमें सब कुछ देखना है जो भी important है जहां से भी question निकल कर आए हमें करना तो वो है ठीक है और यह मैं मेरी बात मान कर चलो कि जो सारे questions कर रहे हो आप ये करके आप जब जाओगे तो आपके पास कोई भी question आ जाए आप कर लोगे उसको बहुत असानी से बट अगर कोई सभी part आपने skip कर दिया और गल्ती से उसका question आ गया तो फिर क्या करेंगे न हम वहाँ पर दिक्कत हो जाएगी इसलिए थोड़ा थोड़ा सारे parts के सारे type की question आप पढ़ते हुए चलो clear है बात तो अभी बोल रहा find the equation of the plane passing through the point 1,1,-1 ठीक है तो a vector क्या हो जाएगा इसका तो वो हो जाएगा भई i cap plus i cap minus i cap plus i cap क्यों i cap plus j cap minus k cap भई जिससे pass कर रहा है वो a vector होता है और a vector मतलब अगर coordinates दिये होए है तो उसका position vector क्या होगा तो हमको निकालते आता है जो भी x y z का होता i j k लगा दो plus minus का sign लगा दो answer आ जाता है position vector आ जाता है तुरंट से अब आपके पास दो vector दो planes की equation है ठीक है तो यहापर आप बोलते हो plane 1 जो है आपका वो है x plus 2y तो आप आप लिखते हो यह भाई यहाँ पर लिखो के plane passes through plane passes through this and plane is perpendicular to plane is perpendicular to x plus 2y plus 3z minus 7 equal to 0 x plus 2y plus 3z minus 7 equal to 0 इससे वो perpendicular है कोई दिखकर दे है इसमें आपको अब दूसरे से भी perpendicular है एक और से किससे भाई दूसरा है 2x minus 3y plus 4z equals to 0 अब मैंने आपको बताया हुआ है कि अगर partition form भी आपको मिल जाए तो आप इन दोनों ही जो planes हैं इनके perpendicular साफ निकाल सकते हो क्या क्या करना है एक बार शांत दिमाग से बैठते हैं और सोचते हैं कि जब ऐसा question आएगा तो हमें क्या करना होगा सबसे पहला step उस point पर ध्यान देना होगा जो हमें given है उसके position vector निकालने होगे जिससे वो plane पास हो रहा है तो हमने वो काम कर दिया हमारा पहला जो point है वो है i plus j minus k ये उस point का position vector आ गया जिससे वो plane पास हो रहा है step number two तो step number two में क्या करना है आपको given है दो plane जिनसे वो plane perpendicular होगा आपको उन दोनों ही planes के normals निकालने है n1 और n2 निकालना है ठीक है तो यहाँ पर आपके पास पहली equation है x plus 2y plus 3z minus 7 equal to 0 तो इसके normal क्या होगा मैंने आपको बोला जो x, y और z के coefficients होते हैं वही normal बनाते हैं अपना मतलब की normal n1 आप बोलते हो normal to the plane x plus 2y plus 3z minus 7 equal to 0 is n1 vector जिसको मैं n1 vector बोल रहा हूँ मेरा नाम है वो मेरा नाम नहीं मतलब उस vector का नाम मैंने दिया है इसलिए मेरे through given name है वो ठीक है अब यहाँ पर x plus 2y plus 3z minus 7 इसको आप बोलेंगे x का coefficient कितना है 1 है तो यहाँ आप बोलोगे 1i cap y का coefficient 2 है तो 2j cap z का coefficient 3 है 3k cap यह होगे आपका n1 vector अब आप बोलोगे भई normal to the plane दूसरा वाला कौन सा है 2x minus 3y plus 4z equals to 0 तो यहाँ पर आप बोलोगे n1 n2 vector इसका क्या हो जाएगा x, y और z का coefficient क्या है भई i, j और k तो यहाँ पर आप बोलोगे 2i cap minus 3j cap plus 4k cap यह होगे आपका n2 vector यह होगे आपका n1 vector कोई इसमें दिक्कत परिशानी नहीं होनी चीए आपको बहुती आसान चीज़े ही ठीक है अब आपके पास 3 पॉइंट क्या करना है तो आपको यहाँ पर दोनों ही normals का cross product निकालना है मतलब आपको क्या करना है तो आप बोलोगे n1 cross n2 हमको find करना है पहली फुरसत में ठीक है तो n1 cross n2 के लिए अब आपको यहाँ पर ज़्यादा सोचना नहीं है तो बहुत असानी ही जानते हूँ आप पहला row तो i, j, k होता है के coefficients की row बनती है आप तो 2-3, 4 अब आपको क्या करना है इसका cross product निकालना है तो भई यहाँ पर आप बोलोगे i into 2 into 4, 8 minus minus 3 into 3 is 9, minus का 9 यह हो जाएगा plus 9 i cap minus, जब j का होगा तो 1 into 4 minus 2 into 3 j cap plus k के लिए 1 into minus 3 minus 2 into 2 k cap कोई दिक्कत, कोई परिशानी यहाँ पर तो नहीं होनी चीए भाई, ठीक है तो हो जाएगा 8 plus 9 मतलब 17 i cap minus 4 minus 6 कित्ता होता है minus 2, तो इस minus को वो plus कर देगा तो plus 2 j cap 1 into minus 3 is minus 3 और minus 2 into 2 is minus 4 minus 3 और minus 4 हो गया minus 7 k cap तो यह बन गया आपका वैक्टर जो की n1 cross n2 हमें वो वैक्टर देगा जो की given vector के perpendicular होगा जो की given vector के perpendicular होगा ठीक है बात समझ में आ रही है आपको यहाँ पर तो अब हमारे पास वो vector आ गया है जो की given नहीं sorry required vector given मैंने गलती बोल दी गलती से बोल दी है ठीक है तो अब क्या होगा यहाँ पर तो आप बोलोगे perpendicular to the required vector क्या है तो वो है n is equal to इसको n बोल देते हैं अब सीधी है ना वो 17 i cap plus 2 j cap minus 7 k cap और जो required vector है वो पास किससे हो रहा है तो सबसे पहरी line में जो हमने लिखा हुआ था वो पास हो रहा है i plus j minus k से तो यहाँ पर a vector को आप लिखते हो i plus j minus k अब आपको क्या करना है तो आपको यहाँ पर सिर्फ वितना सा ध्यान देना है कि भई हमें यहाँ पर equation of plane जो होती है वो होती है r dot n vector equals to a dot n vector r तो आपको पता है r x i plus y j zk होता है तो अभी अपन को r की value रखने की जरूँ अपन vector equation ही निकाल रहा है partition तो बोला नहीं है बोला होता तो फिर dot product निकाल कर partition भी निकाल देंगे उसमें कोई दिक्कत नहीं है अभी हम बोलते है r vector dot n किता है तो 17 i cap plus 2 j cap minus 7 k cap equals to a vector जो है यहाँ पर उसका dot product n के साथ तो a dot n अरे यार तो उसको लिख तो चुके है न a dot n किता हो जाएगा a है अपना i plus j minus k dot 17 i plus 2 j minus 7 k तो यह कितना हो जाएगा भई i dot i बन होता तो i यहाँ पर जो भी इनकी coefficients उनका multiplication होगा 17 into 1 is 17 2 into 1 is 2 minus 7 into minus 1 is plus 7 तो यह कितना आगया r dot n equals to कितना जाएगा 17 or 2 19 plus 7 26 तो यह हो गया भई आपका answer कोई दिक्कत कोई परिशानी इसमें अगर है तो आप comment section पर कभी भी पूछ सकते हैं और कुछ students ने बहुर अच्छा काम स्टार्ट किया है कि वो telegram group पर directly questions पूछ रहे हैं तो यह बहुत ही शांदार चीज है अपना interaction भी कितना शांदार हो रहा है वहाँ पर अपने ध्यान दिया और जरूर जरूर जोइन कर लो आप लोगा ना अगर कोई भी डाउट रही तो हम भी जरूर पूछ सकते हों आप लोग कभी भी तो जोइन करो यार आपके बहुती फायदे वाली चीज है वो सोचो आप Magnet Brains ने कितना कुछ सोचा हुआ है यहाँ पर अलग-अलग टाइप की websites खुली हुई है अलग-अलग टाइप की applications खुले हुए है जहाँ पर आपको doubts वगरा डालने पढ़ते हैं लेना पढ़ते हैं उसके बाद doubts पूछने पढ़ते हैं ठीक है यहाँ पर तो आप भाई कभी भी डाउट डालो आराम से आपको answer मिल जाएगा एक दम बन टूवन doubt पर भी doubt पूछ सकते हो मैं ऐसा नहीं कि आपने question डाला है और कसे solution मिल गया और आप खुश हो गया नहीं आप उसके solution में ये भी पूछ सकते हो कि सर ऐसा यहाँ पर ऐसा क्यों आया जिसे खलकी बात है टेलिग्राम ग्रूप पर क्या मस्द discussion हो रहा था मतलब किसी student ने कुछ question पूछा उसका मैंने एक solution दिया तो उसने ये पूछा कि सर ऐसा solution क्यों नहीं हो सकते दूसरी तरीके से तो वो बहुत ही genuine doubt लगा मुझे कि हाँ भाई ये ऐसा पूछ सकता ही और ये general लोगों को आता होगा ये question तो फिर मैंने उसको भी clear किया और वहाँ पर बहुत सारे अच्छे questions लोग पूछते हैं तो आपके भी बहुत सारे doubts clear हो जाएंगे वहाँ पर जो आपके मन में होता है आप कहीं पर पूछ नहीं पाते है स्कूल में या कोचिंग में खड़े होकर पूछने में कई पर हमें इस बात की जिजा कर जाती है कि यार सामने वाला ये तो तो कहां क्यों कैसे करवाया है मैंने उस पर आप questions पूछ सकते हो अगर आपको वो चीज समझ में ना आई हो तो वैसे मैं generally सारे questions में सारे अपनी theorems में बताने की कोहिश करता हूँ कि क्या चीज क्यों आई है ताकि आपके मन में doubt ना हो फिर भी रह जाता है तो जरूर उस group को join करें और वहाँ पर questions पूछें ठीक है चो तो यह आगया आपका answer finally क्या क्या किया आपने एक बार देख लेते हैं हम तो आपसे बोला गया था क्योंगी find the equation of the plane passing through the point 1,1,1 and perpendicular to the planes this and this तो हमने बोला इन दोनों plane से perpendicular है पास हो रहा है वह इससे तो इसका position vector क्या हो जाएगा यह हो जाएगा i plus j minus k इन दोनों से perpendicular है तो आप बोलोगे कि x plus 2y plus 3y minus 7 equal to 0 यहाँ पर x जो है इसका coefficient जो हो जाएगा y का coefficient जो हो जाएगा z का coefficient जो हो जाएगा यह मिलकर हमारा n1 vector बना लेंगे मतलब कि वो vector जो की perpendicular है इस given plane से similar ले मुझे n2 मिल जाएगा जो की इससे perpendicular है हमें क्या करना होता उसके बाद निकालना होता n1 cross n2 n1 cross n2 निकालेंगा तो हमें वो vector मिल जाएगा जो की required vector से perpendicular है उसका perpendicular मिल गया उसका point मिल गया तो हम उसकी equation बता सकते हैं तो हमने यही किया n1 निकाला n2 निकाला इन दोनों का निकाला cross product उसके बाद n1 cross n2 हमारा n vector आ गया और a vector हमारा वो वाला vector हो गया i plus j minus k मतलब की जिससे वो pass हो रहा है हमने इस equation ने put कि answer आ गया आपके पास r dot 79 plus 2 j minus 7 k equal to 26 अब बोला on finding a plane passing through two given points and perpendicular to a given plane यह बहुत ही अच्छी चीज़ है यहाँ पर बहुत आसानी से आप एक चीज़ समझ सकते हो कि अगर वो दो points से pass हो रहा है और वो एक plane के perpendicular है तब क्या होगा मतलब दो points से अगर वो pass हो रहा है ठीक है तो आप बोलते हो यह एक plane है ठीक है यह दो points से pass हो रहा है जो की है PQ इसको मैं बोल रहा हूँ P इसको मैं बोल रहा हूँ Q ठीक है अब इसको मैं बोल देता हूँ A vector इसका जो position vector है इसको मैं बोलता हूँ B vector position vector दोनों के ठीक है अब वो एक से पास हो रहा है और दूसरे plane के वो कैसा है perpendicular है तो आप बोलोगे अगर मैं दोलता हूँ दूसरे plane के वो perpendicular है दूसरा plane में कहां पर बना सकता हूँ तो कहीं यहां पर मैं बनाता हूँ दूसरा प्लेन जिससे हमारा required plane कैसा है perpendicular है पूरा ही हट गया यह हमारा required plane है required plane हमारा red वाला है और इससे perpendicular plane है यह बहुत इन दोनों की बीच के 90 degree का एंगल बन रहा होगा ठीक है तो इसका भी एक normal होगा इसको मैं n1 बोल लेता हूँ ठीक है और यह pq है अब आप एक बात बताओं मुझे थोड़ा सा सोच कर कि यह दोनों plane perpendicular है तो इस plane का जो normal होगा वो इस plane के perpendicular होगा कि parallel होगा आप खुछ सोचो यह एक plane है यह दूसरा plane है दोनों एक दूसरे परपेंडिक होगा है तो यह जो पहले plane का normal है यह दूसरे plane के कैसे आ रहा है तो आप बोलेंगे वो तो parallel आ रहा है मतलब उस plane के parallel है अगर हमारा पहला वाले दूसरे वाले plane का normal और एक वेक्टर मुझे पी क्यू मिल रहा है यह भी उस plane के ऊपर आ रहा है ठीक है तो दो parallel वेक्टर मिल गया है मुझे उस plane के तो मैं क्या बोल सकता हूं कि अगर इन दोनों वेक्टर का मैं प्रॉस प्रॉड़क निकालूंगा तो मुझे एक ऐसा वेक्टर मिलेगा जो की given plane के sorry required plane के perpendicular हो जाएगा बा समझ में आरी क्या बोल रहा हूं एक और बार सुनो अच्छे से हमें यहाँ पर जो solution हमें यहाँ पर जो equation निकालने को बोला गया है उसमें बोला गया है कि एक plane की equation निकालो जो कि किसी given plane से perpendicular है तो यह हमारा जो blue वाला है वो given plane है red वाला जो है वो required plane है अब यह perpendicular है blue वाले plane से ठीक है तो मैंने बोला कि वहाँ पर और वो दो points से पास भी हो रहा तो दो points P और Q हैं उनके position vectors A और B vector मैंने ले लिए अब मैं यहाँ पर यह देखता हूँ कि अगर जो given plane है उसका एक normal होगा और given plane is perpendicular to the required plane तो यह आपस में वैसे ही perpendicular है तो given plane के तो normal होगा वो required plane के parallel होगा ठीक है अब अगर वो required plane के parallel है और जो यहाँ पर भाई अपना P Q vector आएगा वो भी parallel होगा तो इन दोनों ही vectors का N1 का और P Q का जब हमें निकालना होगा cross product तो वो जो vector निकल कर आएगा वो कौन सा vector मिलेगा तो आप बोलोगे N1 cross P Q जो मिलेगा वो हमेशा हमेशा आपको एक ऐसा vector मिलेगा जो की required plane के perpendicular होगा तो आपको यह समझ में आ गया कि कैसे आपको equation निकालनी पड़ेगी तो यहाँ पर क्या करना पड़ेगा भाई मान लो जो given plane है उसकी equation है given plane है आपको उसकी equation है r.n1 vector equals to a1.n1 vector तो यहाँ पर आपको यह समझ में आ जाए कि given plane is perpendicular to n1 vector ठीक है तो आप क्या लिखोगे है आपको given plane is perpendicular to n1 vector यह बाद आपको समझ में आ गई ठीक है तो अगर given plane जो है वो n1 vector के perpendicular है तो required vector required plane जो होगा वो किसके किसके perpendicular होगा तो वो pq cross n1 के perpendicular होगा ठीक है तो आप यहाँ पर बोलते हो required plane passes through required plane passes through points p and q तो कौन कौन से point को pass कर रहा है वो p and q का position vector है वो a vector है q का position vector b vector है तो आप बोलोगे p q vector क्या हो जाएगा वो हो जाएगा b minus a vector आपने b minus a vector निकाल लिया इसके बाद आप बोलोगे vector perpendicular to the required plane एक vector जो की required plane जो की हमें निकालना है उसके perpendicular है तो वो vector कौन सा होगा तो आप जानते हो कि n1 cross p q जो होगा वो required vector के perpendicular होगा तो आप बोलोगे n1 cross p q ठीक है तो आपने n1 cross p q निकाल लिया वो आपको मिल गया कौन सा vector n vector required का n vector मतलब normal ठीक है तो इसी को आप क्या बोलोगे therefore n vector equals to n1 cross p q n vector मतलब की ये जो हमारा normal जो form होता ना r dot n equals to a dot n उसमें जो n vector आएगा मतलब required vector का perpendicular vector ठीक है end and कोई सभी a coordinate जिससे वो plane pass हो रहा है ठीक है तो आप बोलते हो की end passes through a vector तो आपके पास यहाँ पर वो vector है जिससे plane pass हो रहा है और आपके पास यहाँ पर वो vector है जिसके plane perpendicular है तो आप बोलोगे equation of the plane क्या हो जाएगी equation of the plane हमें पता है कि equation of the plane होती है r dot n vector equals to a dot n vector यहाँ पर r तो r ही रहेगा भई क्योंकि equation वही form करवाता है r हमारा normal एक x i plus y j plus z k का vector होता है ठीक है और n क्या यहाँ पर तो यहाँ पर n vector जो निकल कर आए है वो है n1 cross pq vector तो यहाँ पर n1 cross pq लिख देता हूँ मैं equals to यहाँ पर क्या देखना है यह तो पता ही है अपन को भई कि a vector के parallel होता है आप अप क्या लिखोगे equals to a dot n होता है तो a dot n1 cross pq अब एक बाद आप ध्यान देना यह आ गई जरूर vector equation आपकी यहाँ पर ठीक है बट इसको याद करने मत बैठ जाना तो कि कोई sense नहीं है इसको learn करके जाने का हमें पता है कि यह चीज़ कहां से आती है कैसे आती है और आपको एक बाद बहुत अच्छे से पता है कि यहाँ पर यह देखने में भड़ी डिफिकल्ट है लेकिन जब हम डिफिकल्ट कर यह भी नहीं है लेकिन जब हम cross product वगएरा निकाल लेंगे तो उसके बाद जो equation आएगी हो बहुत simplified way में होगी जिसको हम बहुत अच्छे स जानते हैं तो आप हमेशे याद रखना कि यह जो plane वाला जो 3D geometry का आपकी चैप्टर से हैं इनमें formula याद करने का इतना मत सूचना परना इतने सारे formula हैं कि आप यही बूल जाओगे कि कितने formula हैं कहां कहां पर कौन से लगते हैं इससे अच्छा ways याद करो कि अगर यह जो कि उस plane से normal हो perpendicular हो तो अगर यह दोनों चीज़ें आपको कहीं से भी मिल जा रही हैं तो आप equation of plane form कर सकते क्योंकि अल्टीमेटली वही पर ही पुहुचना है आपको डॉट एज इक्वस तो आर डॉट ए इस इक्वस तो एडॉट एडॉट एड एज पर ठीक है तो यहाँ पर इससारी चीज़ें याद मत करने लगना हमें क्या करना है तो हमें इसका ways ध्यान रखना है कि हमने क्या क्या किय था आपको यह दिया हुआ था कि जो required plane है हमारा वो किसी एक plane से perpendicular है और वो दो पॉइंट से पास होता है थो हमने बोला अगर वो दो पॉइंट से पास होता तो वो PQ vector के parallel होगा क्योंकि अगर एक point P और एक point Q है तो PQ vector उसी plane पर लाए कर रहा होगा और अगर वो किसी एक given vector से perpendicular है तो उस vector का perpendicular इस vector से parallel वो अगर किसी given plane के perpendicular है तो उस plane का perpendicular given plane से parallel हो जाएगा तो हमने बोला कि वह एन 1 और PQ का जो cross product आएगा वो एक ऐसा vector आएगा जो इन दोनों से perpendicular होगा तो वो हमारे required plane से भी perpendicular होगा तो हमें वो n vector मिल जाएगा ठीक है जो की हमें चाहिए होता है कौन सी equation में तो यह जो plane की equation निकालते है r.n is equal to a.n में और a तो भाई आपके पास 2-2 है a मतलब की यहाँ पर वो points जिससे वो plane पास हो रहा तो किसी भी a की coordinates आप रख सकते हो तो वैसे ही चलते हुए चलो तो कि answer generally उसी को मानते हुए लोग निकालते हैं calculate करते हैं तो check करने वाले को भी तकलीफ नहीं होगी ठीक है तो समझ में आगे क्या क्या करना है इसमें अब अगर यह चीज समझ में आ चुकी क्या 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 करना है तो question करने में कोई भी दिक्कत परिशानी नहीं होनी चाहिए तो सो clear करके आगे चलते हैं अब question करते हैं इससे ये भी आया हुआ question है देख लो CBST 2012 में तो भाई सारे जो type के question सपन कर रहे हैं वो बहुत ही important है ना चलो तो अब यहां पर बोल रहा आप A vector किसको मानोगे तो जो पहले लिखा हुआ question में उसको मानोगे तो यह A vector हो गया यह B vector हो गया and perpendicular to the plane X minus 2Y plus 4Z equal to 10 तो जो यह vector है भाई यह plane X minus 2Y plus 4Z equal to 10 से कैसा है perpendicular ठीक है तो आप बोलोगे इस perpendicular to required plane चलो पहले A B लिख देते हैं पंसारी चीज़े ठीक है पहले कोशन तो पूरा पढ़ ले उसके बाद लिखते हैं चलो also show that the plane thus obtained contains the line अच्छा अब यह भी बताना है आपको कि जो plane आएगा वो इस line को contain करेगा अब यह कैसे बता पाँगा कि अगर आपने सारे वीडियोस देखे हैं मेरे तो यह आपके बाए हाथ का खेल होना चाहिए बहुत आसानी से आप इस बात को बता सकते हो कि यह इस line को contain कर रहा है जो भी plane आ रहा है वो हम कैसे बता पाएंगे तो यहाँ पर आप इस line के general coordinates find कर सकते हो x, y और z की value find कर सकते हो मतलब कि वो coordinates जो की इस line पर आएंगे वो points, उन points के coordinates वो सारे points जो की इस line पर आएंगे उनके general coordinates जब भी general coordinates की में बात करता हूँ तो वो lambda के terms में हमें coordinates मिलते हैं मतलब बहाँ पर lambda की अलग-अलग values आप put करते जाओगे और उस line पर आने वाले सारे points आपको मिलते जाएंगे तो हमको यहाँ पर क्या करना होगा जब यह बताना होगा कि यह line उस plane में आती है तो plane की equation तो तब तक हम बना चुके होंगे पूरी और line की equation हमारे पास है यहाँ से हम क्या कर लेंगे तो यहाँ से हम x, y और z की value निकाल लेंगे x, y और z किसकी बात कर रहा हूँ है जो general coordinates हम निकाल लेंगे इस line के ठीक है lambda के terms में अब उनको उठाकर मैं plane की equation में put कर दूँगा अगर वो उस plane की equation को satisfy कर रहे है तब तो बात सही है भाई तब तो क्या बोलेंगे हम की line जो है वो contained हो रही है उस plane में और अगर वो उसकी equation को satisfy नहीं कर रहे हैं तब हम बोलेंगे कि भाई वो जो line है वो उस plane में नहीं आ रही है clear यह बात तो चलो पहले तो भाई plane की equation निकालते हैं तो equation of plane क्या होगी तो find the equation of the plane through the points 2,1,-1 तो आपका a vector किता हो जाएगा तो वो हो जाएगा 2i cap plus 1j cap minus 1k cap और b vector किता हो जाएगा तो b हो जाएगा minus 1i cap plus 3j cap plus 4k cap clear है बात and perpendicular to the plane चलो तो भी perpendicular है किससे इस plane से तो आप बोलोगे it is required plane is perpendicular to x minus 2y plus 4z equals to 10 x minus 2y plus 4z equals to 10 से वो perpendicular है तो क्या हम इस vector का normal निकाल सकते हैं क्योंकि हमें हाँ पर क्या क्या करना है तो वही बात एक बार शान्ती से सोचो सबसे पहली बात तो हमें ये निकालना है कि ये जो plane है वो दो points से अगर जा रहा है दो points से वो पास हो रहा है तो उस point पर आने वाला जो pq vector होगा उसका position vector कित्ता आएगा ठीक है उसके बाद हमें निकालना है जिस plane के वो perpendicular given है उस plane का normal क्या होगा उस plane के लिए n vector कौन सा होगा तो यहाँ पर इसका n vector मतलब n1 जो हमारे question में हम जिसको n1 रखकर solve करेंगे तो वो कित्ता हो जाएगा तो आप बोलोगे normal to the given plane given plane के normal क्या हो जाएगा तो वो जाएगा n1 vector मैं बोल रहा हूँ उसका नाम n1 दे दिया है मैंने और वो कित्ता हो जाएगा तो यहाँ पर आपको मैंने बताया हुआ है x, y और z के coefficients से एक जो आप vector form करोगे वही आपका normal हो जाएगा given plane की तो यहाँ पर x coefficient 1 है तो आप बोलोगे 1 i cap minus 2 j cap plus 4 k cap तो 1 i cap minus 2 j cap plus 4 k cap यह आगया आपका normal vector ठीक है अब आप क्या बोलोगे आपके पास n1 है आपके पास p q नहीं है ठीक है तो आप बोलते हो p की coordinates A थे q की coordinates थे तो आप बोलोगे p q vector याने की b minus a vector अब यह p q और b a आपको question में नहीं दिये हुए है लेकिन हमने जब derive करी यह सारी चीज़े जब हमने इसको समझा हमने formula देखा क्या कैसे निकालना है तब हमने देखा था कि हमने उसमें जो plane पर lie करने वाले points थे उसको p और q का नाम दे दिया था ठीक है और a और b उनके position vectors को नाम दे दिया था तो यहाँ पर p q vector होगा b minus a मतलब b याने की जो second वाला a को minus कर दो तो minus 1 minus 2 हो जाएगा minus 3 i cap 3 minus 1 हो जाएगा plus 2 j cap 4 minus 1 हो जाएगा plus 5 k cap तो यहाँ आपके पास आगया p q अब आपको क्या निकालना है तो आप बोलोगे vector normal to the required vector is given by तो ऐसा vector जो की required vector के normal है वो कैसे मिलेगा आपको तो वो आपको मिलेगा यह जो हमारे पास n1 है और यह जो p q है इनके cross product से तो आप बोलोगे यह हो जाता है तो वो मिलता है आपको n1 cross p q से ठीक है p q आपने निकाल लिया है n1 आपने निकाल लिया है आपको दोनों का cross product चाहिए है ठीक है n1 निकाल लिया है नहां यह रहा 1 i-2 j plus 4 k तो आप बोलता है n1 cross p q कित्ता हो जाएगा तो वो हो जाएगा भई 1 i-2 j plus 4 k मतलब कि 1-2 plus 4 आजाएगा पहले तो i j k 1-2 और 4 और p q क्या है तो minus 3 2 और 5 minus 3 2 और 5 तो यहाँ पर क्या करना अब आपको तो यहाँ पर इनका हमें निकालना है cross product तो क्या करोगे आप आप बोलोगे n1 cross p q कित्ता हो जाएगा i को चुपाओ भई minus 2 into 5 minus 2 into 4 i cap minus j के लिए minus 3 into 4 मतलब कि minus 12 अभी इसको minus 3 into 4 आजाएगा minus 5 into 1 j cap और k के लिए कित्ता हो जाएगा तो plus k cap के साथ 1 into 5 minus minus 3 into 4 k cap तो यह जाएगा कित्ता भई minus 10 minus 8 i cap minus minus 3 into 4 is minus 12 minus 5 j cap plus 1 into 5 is 5 plus 12 k cap यह जाएगा minus 18 i cap यह minus 17 और minus plus 17 j cap plus 17 k cap k के लिए 1 toza और 3 toza k के लिए कुछ गड़बड हो गई है अपन से हाँ ठीक है बहाँ पर हो गई k के लिए भी j वाले कर दिया क्या मैंने j के लिए भी गड़बड हो गई यह कैसी गड़बड़ी कर दिये मैंने चलो चलो अच्छी बात है कि होश में तो आगया मैं तुरंट से वापत से देखो तो अपनने i के लिए क्या किया minus 2 into 5 is minus 10 2 into 4 is 8 i के लिए तो ठीक है कोई दिखकत नहीं minus j के लिए 1 into 5 minus minus 3 into 4 यह लिखा था क्या शायद चलो k के लिए plus k के लिए आप क्या लिखोगे 1 into 2 minus minus 3 into minus 2 मतलब कि minus 3 into minus 2 is minus into minus plus plus 6 ठीक है तो एक इत्ता आजाएगा minus 10 minus 8 मतलब minus 18 i के minus 1 into 5 is 5 minus 3 into minus 4 is minus 12 minus से वो क्या हो जाएगा plus तो plus 12 और plus 5 हो जाएगा 17 मतलब जे भी सही था अपना इस से पहले मैंने जबरदस्तिक इसको कट किया minus 2 is 2 2 minus 6 is minus 4 तो यह जाएगा minus 4 के कह है तो सब कुछ negative आ रहा है भई minus 18 i कह है minus 17 j कह है minus 4 k कह है ठीक है यह आ रहा है आपका n1 cross pq आपके पास n1 cross pq आ गया ठीक है आपके पास a vector है जिससे वो pass हो रहा है अपना given vector required vector तो आप बोलोगे equation of the required vector तो required vector की equation क्या हो जाएगी तो वो हो जाती होई r dot n1 n cap equals to a dot n cap n vector ठीक है तो r dot n vector तो r dot minus 18 i minus 17 j minus 4 k equals to a dot n तो a कितना है आपका पहला वाला vector अपना a कितना था 2 i plus 1 j minus 1 k तो आप लिखते हो 2 i cap plus 1 j cap minus 1 k cap dot n vector वही अपना minus 18 minus 17 minus 4 k minus 18 i minus 17 j minus 4 k इसको लिखरेन दो भाई r dot minus 18 i cap minus 17 j cap minus 4 k cap equals to 2 into minus 18 is minus 36 1 into minus 17 is minus 17 minus 1 into minus 4 is plus 4 तो यह कितना हो जाएगा भाई minus 17 plus 4 हो जाएगा minus 13 minus 13 और 36 मतलब minus 49 तो यह हो जाएगा r vector equals to 18 i plus 17 j plus 4 k equals to 49 मतलब minus आएगा दोनों के minus से minus आप cancel out कर सकते हो क्योंकि यहाँ का जो minus आएगा यहाँ पर आप लागर scalar से divide कर सकते हो पूरे vectors के जो भी coefficients से उनको बात से हम आएगा यहाँ से minus common निकल कर वहाँ के minus cancel out कर सकते हो कोई दिक्कत नहीं होगी ठीक है या फिर minus में यह answer लिखे भी रहन दे सकते हो उसमें भी कोई दिक्कत नहीं होगी clear यह बात क्योंकि अगर आपको यह पता है कि minus 18 नहीं minus 17 यह minus 4 के जो है वो perpendicular है vector के मतलब यहाँ पर N1 क्रॉस PQ आप बोलो या PQ क्रॉस N1 बोलो दोनों ही तो perpendicular होंगे vector के N1 पहले क्यों PQ बात में क्यों ऐसा क्या भला कर दिया N1 ने ज़रूरी थोड़ी है तो आप PQ क्रॉस N1 बोलोगे तब भी vector के जो plane है उसके perpendicular ही आएगा एक perpendicular ऐसा होगा इस direction में दूसर perpendicular इस direction में मतलब opposite direction के दो perpendicular vectors आ सकते हैं उसमें कोई दिक्कत नहीं है ठीक है तो यह आपका answer है आपने इसमें एक बार देख लीजिए तो आपको दो points दिये हुए थे जिससे वो plane पास हो रहा था और एक ऐसा plane दिया हुए था जिसके वो perpendicular था तो आप जानते हुए इसमें क्या करना हो था तो सबसे पहले दो points से उनके position vector लिखा आपने उसके बाद हमने बोला यहाँ पर कि जो required plane है हमारा वो perpendicular है इस given plane से कहां यह वाला x-2y-4z-10 से और अगर वो इससे perpendicular है तो भई इसका जो normal आएगा इस plane का जो normal आएगा और यह जो हमारे दो points से P और Q इनका जो position vector आएगा इनके cross product से भी perpendicular होगा हमारा given वाला plane क्यों होगा वो हमने discuss किया हुआ है तो हमने यहाँ पर सबसे पहले तो इसका normal निकाला आप जानते हैं उसके x, y और z के coefficient से उसका n vector मिल जाएगा n1 vector तो n1 vector मिल गया आपको उसके बाद आपने बोला pq vector कितना आ रहा है तो pq vector क्या आएगा भई b minus a तो उससे pq भी मिल गया आपने निकाला n1 cross pq n1 cross pq minus 18 आए, minus 17 जाए, minus 4 के निकल कर आया उसके बाद आपने क्या बोला कि भई यहाँ पर equation of the required pin होती r dot n is equal to a dot n ठीक है यहाँ पर put कर दी equation आगई आपके पास कितनी r dot 18 अब यहाँ पर अगर मैं इसके partition form बोलूँ partition form क्यों बोल रहा हूँ बताऊंगा अभी मैं आपको इसका मैं partition form अगर निकालने को बोलूँ आपको तो r vector की जगा आप जानते हो x i plus y j plus z k हमें put करना होता है और 7 में 18 i plus 17 j plus 4 k भी है यहाँ आप लिखोगे 18 i plus 17 j plus 4 k भी है equals to 49 चल रहा है यहाँ बोलोगे 18 x plus 17 y plus 4 z equals to 49 तो यह ज़िए partition form इस vector का अब यह क्यों निकाला है मैंने क्योंकि हाँ पर हमें यह पता चला है कि भई यह जो line है यह जो है यह उस plane पर जाती है यह हमें बताना है ठीक है तो आपको बताना है we have to prove that this line the plane contains this line ठीक है मतलब की plane contains r is equals to minus i plus 3j plus 4k plus lambda 3i minus 2j minus 5k तो हम क्या करते हैं यहाँ पर यह जो r है और मतलब यह जो r है हमारे पास इससे हम क्या करते हैं x, y और z की value निकालते हैं हमारे coordinates of x, y and z निकालते हैं ठीक है तो यहाँ पर आप बोलोगे सबसे पहले तो इसको बोल सक्का हूँ minus i plus 3j plus 4k plus 3 lambda i minus 2 lambda j minus 5 lambda k अब आप क्या बोलोगे यहाँ पर यहाँ पर हो जाएगा 3 lambda minus 1i plus 3 minus 2 lambda j plus 4 minus 5 lambda k और यहाँ पर क्या हो जाएगा x i plus y j plus z k अब हम क्या करते हैं इस पूरी equation को उठा कर क्या करते हैं यहाँ पर put कर देते हैं इस पूरी equation को उठा कर x, y और z के जाएगा मैं put कर देता हूँ तो क्या आता है putting in equation of the plane तो यहाँ पर आप बोलोगे 18x plus 17y plus 4z equals to 14 अब जब put करेंगे तो हो जाएगा 18 3 lambda minus 1 x plus x की जगे तो put कर रहे हैं plus 17 3 minus 2 lambda plus 4 plus 4 4 minus 5 lambda ठीक है तो यह आगे हमारे पास equals to कितना आ रहा है यह तो यह equals to आ रहा है भाई 49 इसमें कोई दिक्कत कोई परिशानी मलब equals to आना चाहिए left hand side को जब मैं देखूं तो वो equal to आना चाहिए 49 के ठीक है यह बात clear है आपको तो आप क्या करते हो यहाँ पर मलब satisfy करने का मतलब यह है ना कि equation को satisfy करें मतलब left hand side right hand side को balance कर दे तो अब यहाँ पर आप multiply करना start करते हो ठीक है left hand side लेकर शलते हो आप यहाँ पर आप बोलते हो LHS 18 into 3 lambda हो जाएगा 54 lambda minus 18 into 1 हो जाएगा minus 18 minus 1 हो जाएगा minus 18 हो जाएगा 17 into 3 हो जाएगा 51 17 into 2 lambda minus का तो हो जाएगा minus 34 lambda plus 4 into 4 is 16 minus 20 lambda equal to 16 minus 20 lambda equal to 49 49 equal to left hand कहाँ चला गया left hand side लेकर चल रहे है हम तो हमको अब भी prove करना है कि 49 के equal होगा होगा के नहीं होगा वो देखना पड़ेगा आप बोलते हो 54 lambda minus 34 lambda तो हो जाएगा 20 lambda 20 lambda minus 49 जो की RHS के equal है तो आपने क्या बोला कि भाई जब हमने उस line के सारे points को अठा कर जो WOR fulfilled system करने वाले जो general coordinates थे उनको उठा कर हमने plane की equation में put किया plane की equation पुट किया तो उस points उन सारे points ने plane की equation को satisfy कर दिया मतलब कि वो जो line है वो plane के उपर आती है यानि जो plane है वो इस लाइन को कंटेन करता है बात आई समझ तो आपने क्या किया यहाँ पर कार्टीशन पॉप में सबसे पहले प्लेन का निकाला क्या बोला हो तो कोशन में को शुरुवात से देखते हैं लास तक खदम करते हैं इस कोशन को फिर तो यहाँ पर आपको बोला गया था यहाँ से हमने प्लेन का परपरेंडिक्ड प्लेन निकाल सकते हैं ए यहां से हमने प्क्यू निकाला था किकाह है's इन जो कि हमारा जिससे पास हो रहा था plane A vector उसको इस equation पुट कर दिया R dot N equals to A dot N में N हमारा 18, minus 18, minus 17, minus 4 निकला था minus common निकल दो तो 18 I, 17 J, 4 के और यहां पर minus 49 I आ था तो उसको minus से cancel कर दिया हमने तो 49 के equal आ था यह हमारे vector equation आगे थी plane की हमको आप देखना था कि जो एक line दी होई हमें plane उसको contain करता है minus I plus 3 J plus 4 के plus lambda 3 I minus 2 J minus 5 के plane इसको contain करता है तो आप क्या बोलोगे तो आप बोलोगे हाँ पर कि अगर plane उसको contain करता है तो plane की equation में जब इस line के आने वाले सारे general coordinates जो है general coordinates आप जानते हो x, y और z की value in terms of lambda उनको जब मैं put कर दूँगा तो plane की equation को satisfy करना चाहिए तो मैंने बोला ठीक है भाई ये चीज अगर आपको पता है आप यहांसे partition equation निकालते हो plane की यह आ गई इसके बाद x, y और z की value तो जो line है अपनी उसके x, y और z के जो general coordinates है lambda के form में वो निकालते हो आप कैसे निकालते हो तो यहां पर आप i, j और k के coefficients को निकालते हो यहां पर वो जो coefficients है r vector वो है x, y, y, j, z, k x मलब i के, j के और k के coefficients को equate करते हो तो x की value 3 lambda minus 1 y की 3 minus 2 lambda और z की 4 minus 5 lambda आती है इस value को उठा कर आप यहां पर x, y और z की जगा plane की equation पूट करते हो और देखते हो lhs और rhs equal आ रहा है कि नहीं तो आपने देखा कि lambda वाले terms सारे cancel out हो जाते हैं और lhs भी 49 आता है मतलब कि वो जो points थे उन्होंने satisfy कर दिया plane की equation गो याने कि हाँ वो line जो वो plane के उपर आती है plane उस line को contain करता है clear ए बात बहुर अच्छा तरीके से कोई देखकत, कोई परिशानी नहीं होनी चाहिए इसमें तो next question क्या बोल रहा है find the equation of a plane passing through the point minus 1, minus 1, 2 and perpendicular to दो बार आये हुआ कोशन है 2004 और 2008 में आप जानते हूँ यह कौन सा वाला form है भाई अभी दो form पढ़े अभी हमने पहला form जो था वो क्या था plane जो है वो किनी दो vector से perpendicular है और एक point से pass कर रहा है तो यहाँ पर हम को यह मिल जा था किस point से वो pass कर रहा है उसके position vector हम निकाल दें तो यह हमको a vector दे देता था क्या देता था a vector ठीक है और यहाँ से हमको दो points मिलते हैं दो ऐसे plane मिले हुए हैं जिनसे वो perpendicular है तो इससे आपको n1 मिल जाएगा इस plane का perpendicular इससे आपको n2 मिल जाएगा इस plane का perpendicular और जो हमारा vector है वो n1 cross n2 के perpendicular है ठीक है तो आपने क्या निकालेगा आप निकालोगे इसका n1 इसका n2 n1 cross n2 निकालोगे तो हमें n vector मिल जाएगा जो की perpendicular vector होगा हमारे required plane का तो required plane किस point से pass हो रहा है हमें वो पताद चल जाएगा और required plane किस vector से perpendicular वो पर अचल जाएगा तो equation of plane निकालने हमें कोई दिक्कत होगी नहीं तो एक बार इसको pause करके आप लोग खुल ट्राइ करो तो भई यहाँ पर सबसे पहले तो आपको a vector बनाना है a vector कितना होगा तो वो होगा minus i cap minus j cap plus 2 k cap n1 vector कितना होगा तो n1 vector आप जानते हो यहाँ पर अब इतना समझ गयों कि direct लेख सकते हो आप सारी चीज़ है ना तो n1 vector कितना होगा x का y का और z का coefficient जो है वो n1 vector बनाएंगे आपका तो 3 i cap plus 2 j cap minus 3 k cap यह n1 होगया और n2 कितना होगया 5 i cap minus 4 j cap plus k cap z का coefficient 1 है वहाँ पर तो k cap अकेला ठीक है अब आपको क्या निकालना है अगर हमें यहाँ पर एक vector ऐसा find करना है जो मतलब जो की अपने given vector से required vector से perpendicular होगा तो उसके लिए आपको क्या निकालना होता है n1 cross n2 तो n जो vector हमारा निकलेगा वो n1 cross n2 होगा यहाँ पर क्या आएगा पहले रो में 3, 2 और minus 3 और दूसरे रो में 5, minus 4 and 1 अब क्या करना है तो भई determinant solve करना और क्या करना है इतनी आसान चीज है हर बार तो खरी रहे हैं अपन तो यहाँ पर अब क्या बोलोगे i के लिए क्या 2 into 1 2 हो जाएगा minus 4 into minus 3 is minus into minus plus 12 plus का लेकिन minus sin यहाँ पर आजाएगा और i कैप minus j के साथ क्या होगा 3 into 1 is 3 minus 5 into minus 3 तो minus 5 into minus 3 is plus 15 j कैप plus k के लिए क्या हो जाएगा 3 into minus 4 is minus 12 plus 5 into 2 is 10 तो यह आरहा भई n वेक्टर अपना किता 2 minus 12 is minus 10 i कैप minus 18 j कैप minus 2 k कैप सब कुछ minus है ठीक है तो n वेक्टर इत्ता आ गया है और आपके पास a वेक्टर है minus i minus j plus 2 k तो आप बोलते हो equation of plane तो equation of plane क्या आ जाएगी तो वो आ जाएगा भई r dot n वेक्टर equals to a dot n वेक्टर तो अपना r ही रहेगा n वेक्टर कितना है तो n वेक्टर है आपका minus 10 minus 18 minus 2 minus 10 i कैप minus 18 j कैप minus 2 k कैप equals to a dot n वेक्टर a कितना है आपका तो a है minus 1 minus i minus j plus 2 k dot n है अपना minus 10 i minus 18 j minus 2 k multiply करो भई उसको पूरा तो ही हो जाएगा r वेक्टर minus 10 i minus 18 j minus 2 k equals to minus into minus plus 10 minus into minus plus 18 plus 2 into minus is minus 4 k k क्यों आएगा भई तो जाएगा r dot 10 i 10 i plus 18 j या 2 भी common निकाल लो न तो आप बोलोगे 5 i plus 9 j plus k आपने क्या किया minus 2 common निकाल लिया और यहाँ पर भेज दिया 10 plus 18 is 28 minus 4 is 24 तो 24 upon minus 2 याने की minus 12 तो यह आपके वेक्टर की equation है r dot 5 i plus 9 j plus k equals to minus 12 ठीक है तो क्या क्या किया आपने इस question में हाँ पर तो यहाँ पर आपको बोला गया था भाई कि ऐसा plane की equation निकालो जो की minus 1 को minus 1,2 point से जा रहा है और perpendicular है वो इन दोनों plane से तो यह जो दोनों plane से अपने पास वो है 3x plus 2y minus 3z equals to 1 and 5x minus 4y plus z equals to 5 तो आपने बोला ठीक है भाई यहाँ पर हमें पता है कि अगर यह दोनों से perpendicular है तो इनके जो n1 और n2 vector मतलब इन दोनों के जो normal vectors होंगे उनके cross product से भी वो plane कैसा होगा perpendicular होगा तो आपने बोला n1 cross n2 आप निकालते हो ठीक है तो वो आपको इस vector इस plane के required plane के perpendicular vector मिल जाता है और minus 1 minus 1 2 जो है वो उससे pass होने वाला vector मिल जाता है उसको आप equation पुट कर देते हो r.n equals to a.n में और answer आजाता है r.5y plus 9j plus k equals to minus 12 clear है बात next question यह भी आया हुआ question है देख लो भई और अब वही वाला point कौन सा कि दो point से pass हो रहा है plane और perpendicular है एक plane से तो इससे पहले वाले में दो plane के perpendicular और एक point से pass होने वाला था ठीक है वो form भी हमने पढ़ा तो उसके question भी किया था अब उसका question हमने exercise कभी कर लिया अब यहाँ पर भी यह भी आया हुआ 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 कोशन और यह क्या है इन दोना point से pass हो रहा है तो कैसे क्या करना एक बार शांत हो जाओ अराम से उसके बाद सोचो कि कैसे क्या करना होता है इसमें सबसे पहले तो हमें यह देखना होता है कि यह point P है हमारा यह point Q है इसका position vector है A vector इसका position vector है B vector ठीक है यहाँ से हमें N1 vector मिलेगा जो कि इस plane के perpendicular होगा और required plane के parallel होगा यहाँ से हमें PQ vector मिलेगा B minus A से हमें कहा निकालना है हमें N1 cross PQ निकालना है उससे हमें वो vector मिलेगा जो कि plane से required plane का perpendicular N vector होगा ठीक है और हमारे पास यह vector तो पहले से यह point तो पहले से जो की pass हो रहा है उस plane से तो हमारे पास एक point जो की plane पर है वो मिल जाएगा और एक vector N vector जो कि plane से perpendicular है वो मिल जाएगा तो हम equation of the plane निकालेंगे कैसे r.n is equal to a.n से तो अब ये सारी बाते एकदम दिमाग में रट जानी चाहिए आपको और इतने सारे questions और भी कर लो आप इसको भी कर लो एक एक बार और और भी questions कर लो आप जितने हम अभी तक करें उस type के और उसके बाद इसको एकदम ऐसा कर लो कि दोबारा देखने की जरूरत ही न पढ़े जितने type के मैं questions कर लो उनकी practice अच्छे से कर लो यार जिस दिन ये वीडियो देखते हो ना उसी दिन उस type के तीन-चार question और कर लिए करो sufficient है वो more than sufficient है उतनी practice जितना मैंने करवाया जितने तीन-चार question और add करके कर लिए आपने practice कर लिए उसके अच्छे से तो अब उसके बाद आपको दोबारा देखने की जरूरत नी पड़ेगी फिर तब देखना जब एक्जाम आने वाला होगा तो एक बार go through कर लेना एक एक बार question एक एक टाइप एक कर लेना आपको जरूरत दोबारा नहीं पड़ेगी clear है तो इस तरीके से करते हुए चलो यार अब यहां पर आप बोलते हो इसके perpendicular है यहां से n1 vector मिलेगा पहले सबसे पहले आप बोलते हो pq vector तो वो होता है b minus a vector b vector कितना है आपको तो b है minus 1i plus 3j plus 4k अब यह लिखना तो आता ही होगा आप लोगों को ठीक है minus a vector कितना है आपका तो 2i plus 1j minus 1k यह कितना हो जाएगा minus 1i minus 2i plus 3j minus 1j जब दो दो डॉट बन गई बनने दो plus 4k plus 1k तो यह बन जाएगा minus 3i plus 2j plus 5k यह आपका वो वेक्टर बन गया कौनसा PQ vector जो कि plane के उपर आ रहा है ठीक है अब आपको यहां से x minus 2y plus 4z से n1 vector चाहिए तो n1 vector कैसे निकलेगा भाई इस plane के perpendicular vector कैसे निकलेगा x, y और z की coefficients को देखकर x का coefficient है यहां पर 1 तो हो जाएगा 1i cap minus 2j cap plus 4k cap यह n1 आ गया अब आपको निकालना है n vector required plane के perpendicular vector और वो आएगा n1 cross PQ से n1 cross PQ या PQ cross n1 जो भी करना है कर सकते हो ना दोनों ही रखना perpendicular होंगे लेकिन आप n1 cross PQ ही करके चलों जो standard form सबको ही करते हुए चल रहे हैं अब n1 cross PQ से यहां पर करोगे आप तो आप देखोगे क्या n1 cross PQ याने की i, j, k तो पहले लिखी दो उसके बाद n1 तो n1 किता है आपका 1 minus 2 4 और PQ है minus 3, 2, 5 तो कितना आ जाएगा भाईए minus 2 into 5 is minus 10 minus 2 into 4 is 8 i cap minus j के लिए 1 into 5 is 5 minus minus 3 into 4 is 12 k cap उसके बाद k नी, j cap plus 1 into 2 is 2 minus 3 into minus 2 is 6 यह जाएगा minus 18 i cap minus 17 j cap minus 4 k cap minus 18 i cap minus 17 j cap minus 4 k cap clear a बात अब आपके पास n आ गया a आपके पास पहले से ही है a किता है आपके पास 2 i plus 1 j minus k तो आप बोलोगे equation of the required plane r dot n is equals to a dot n हो जाएगा तो r को तो r ही रहने दो n कितना हो जाएगा तो n है minus 18 minus 17 4 minus 18 i cap minus 17 j cap minus 4 k cap equals to a किता है तो a है आपका 2 i minus 1 j minus 1 k 2 i plus 1 j minus 1 k plus 1 j था न हाँ minus 1 k dot n कितना है आपके पास तो n है minus 18 i minus 17 j minus 4 k लिख दो भर इसको तो r dot इसको तो यही पर ऐसे रहने दो minus 18 i minus 17 j minus 4 k equals to 2 into minus 18 is minus 36 1 into minus 17 is minus 17 minus 1 into minus 4 is plus 4 या या exact वही कोश्चन तो नहीं हो गया वैसे ही क्यों लग रहा है मुझे same question होगए कि example जैसा CBC 2013 में 2 1 minus 1 minus 1 minus 1 3 4 minus 1 3 4 x minus 2 y plus 4 z ओके यह almost same question ही हो गया कोई दिक्कत नहीं लेकिन हाँ उसमें दूसरा part भी था आपके पास बट ठीक है तो इसके आगे का तो वैसे आप करी सकते हैं उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है यहाँ पर आप बोलोगे कित्ता हो जाए गई है R dot 18 I plus 17 J plus 4 K equals to 14 I तो इस question को जब आपने रुक कर खुट से solve किया हो दब तो बन गया हो गई है वो जो question था वो हलका सा different था इससे क्योंकि उसमें और भी चीज़े पूछी गई थी लेकिन आधा काम उसमें सेम ही करना था आधा काम उसमें सेम ही करना था और दोनों अलग-अलग साल में आई हो एक question से तो यहाँ पर आपको यह चीज़ समझ में आ गई कि कैसे क्या करना होता है जब आपको दो points मिलते हैं जब आपको दो points मिलते हैं जिनसे वो plane pass हो रहा है और एक point ऐसा जिससे वो plane पर एक plane ऐसा जिससे वो plane perpendicular है तो आपको क्या करना होता है इसका PQ vector निकालना होता है यहाँ से perpendicular vector N1 निकालना होता है P q cross N 1 निकालना होता है वो वैक्टर हमा जो required वैक्टर उसके perpendicular हो जाता है और आपको फिर वैक्टर की equation में put कर रेना होता है क्योंकि आपको वो जो plane है जो required है वो किस point से पास हो रहा हुँ वो वो भी पता हो दा Tो r.n एकूस to a.n में put कर दो क्लियर है इजी है यह तो बहुत ही अच्छा अब ऐसे कोई भी कोशन आ जाएं आप से बन जाने चाहिए बहुत ही आसानी से कुछ खास और बचा नहीं इसमें इस टाइप की जो भी कोशन आएंगे वो बन जाएंगे आपसे ठीक है तो क्या गया पड़ा आपने तो अगर एक कोई एक प्लेइन दो प्लेइन स्टा पाहुठ एक पाउंसे पस होता है तो भी आप उसकी स्रिक्वीयृन निकाल रोगे äप और अगर एक प्लेइन दो पॉइंट से पास हो रहा है और एक पाउइन से परिपेंडेज़ हैं तू भी आप उसकि एक्याल लोगे कैसे तो वो पूरे वीडियो में हमने पूरे डिसकस कर लिया है अब बात आती है भाई कि अगर आपको वीडियो देखने में या ढूने में कोई भी दिक्कत है परिशानी होती है तो आप magnetbrains.com पर जा सकते हैं या फिर magnetbrains का एप भी डाउनलोड कर सकते हैं दोनों ही जगा आपको सब्जेक्ट वाइस प्लेलिस मिल जाएगी के जिस लेके क्लास 12 तक सबकी और सारे कोर्सें 100% फ्री हैं तो आप देख सकते हो बिना किसी टैंशन के आपको पता है कि आप क्लास 12 इंग्लिश मीडियम के सुड़न तो उस पर जाना ठीक है जैसे जाओ कि होम पेज पर सब कुछ दिखने लगेगा ना उसके बाद यहां पर जैसे आप क्लास 12 इं करना तो और नहीं मिल रहा है तो उसको टाइडल पढ़ना डिस्क्रिप्शन पढ़ना और क्लिक कर देना और कहीं जाने की जरुवत नहीं होगी वहीं पर वो वीडियो प्ले हो जाएगा आपको मैं आकर सारी चीज़ समझाने लग जाओंगा हना मतलब यूट्यूब अगर आपको पता है ये बात तो अगर आपको लगते है कि आपको आपकी किसी फ्रेंड को है किसी रिलेटिव को इस बात से फायदा मिल सकता तो उस तक ये बात पहुचा है कि मैंगनेट बेंस हिंदी को जाकर भई आप सबस्क्राइब कर लीजिए यहां पर सारी क्लासेज और बहुत ही शांदार क्वालिटी के साथ ठीक है तो मिलेंगे नैक्स वीडियो में जहां पर हम इसी चैप्टर के कुछ और पॉइंट्स हम जानता हूं मैं काफी लेंडी चैप्टर है ये बट क्या करें सारी पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टन यह कि आप देख रहे हों ह हर एक टाइप के जो भी मैं आपको सॉल्व करवा रहा हूं आपर कोशन्स उनसे कोशन्स आए हुए हैं हर टाइप की जो एक्वेशन्स हम निकालते हैं उससे कहीं नख़ीं कोशन्स आई ही हुए है ठीक है तो आपको सब कुछ करना जरूरी है अब वैसे भी अपन लोग क् पड़ेगी और मान कर चलो जितनी महनत हम बोले सर्व उत्ती कर लोगे ना आपके फुल मार्ग सा जाएंगे ठीक है तो स्किप कुछ मत करना सब कुछ पढ़ते हुए चलो मिलेंगे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए भाई भाय एंड टेक किया